हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम फ्रेंड्स बात करेंगे हनुमान जी के विवाह के बारे में। जी हाँ, हनुमान जी के विवाह के बारे में। हनुमान भक्त उन्हें ब्रह्मचारी ही मानते हैं और उनकी पूजा में अक्सर उनके नाम के आगे ब्रह्मचारी शब्द का ही प्रयोग करते हैं। लेकिन तेलंगाना के एक मंदिर में उनकी और उनकी पत्नी suvarchala की एक साथ मूर्तियां स्थापित हैं। यहाँ पूरी श्रद्धा के साथ उनका पूजन किया जाता है। तेलंगाना के खम्मम जिले में हनुमान जी का ये मंदिर देश का अकेला ऐसा मंदिर है जहाँ उनकी मूर्ति उनकी पत्नी के साथ स्थापित है। पाराशर संहिता में हनुमान जी और suvarchala के विवाह की कथा है। तेलंगाना के इस मंदिर के प्रति लोगों की गहरी आस्था है। मान्यता है कि जो भी इस मंदिर में हनुमान जी और उनकी पत्नी के दर्शन करता है, उन भक्तों के वैवाहिक जीवन की सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं और पति पत्नी के बीच प्रेम बना रहता है। जहां तक हनुमान जी की पत्नी की बात है तो उनको सूर्य देव की पुत्री बताया गया है। आइए जानते हैं हनुमान जी का विवाह कैसे हुआ। पाराशर संहिता में ही हनुमान जी के विवाहित होने के प्रमाण मिलता है। उनका विवाह सूर्यदेव की पुत्री suvarchala से हुआ है। संहिता के अनुसार हनुमान जी ने सूर्यदेव को अपना गुरु बनाया था। सूर्यदेव के पास नौ दिव्य विद्याएं थी, जिनका ज्ञान Bajrangbali प्राप्त करना चाहते थे। सूर्यदेव ने इन नौ में से पांच विद्याओं का ज्ञान तो हनुमान जी को दे दिया, लेकिन शेष चार विद्याओं के लिए सूर्य के समक्ष संकट खड़ा हो गया। दरअसल इन चार विद्याओं का ज्ञान सिर्फ उन्हीं शिष्यों को दिया जा सकता था जो विवाहित हो। इस समस्या को दूर करने के लिए सूर्यदेव ने हनुमान जी से विवाह करने की बात कही। सूर्यदेव ने हनुमान जी से कहा कि suvarchala परम तपस्वी और तेजस्वी है और इसका तेज तुम ही सहन कर सकते हो। suvarchala से विवाह के बाद तुम इस योग्य हो जाओगे कि शेष चार दिव्य विद्याओं का ज्ञान प्राप्त कर सको। सूर्यदेव ने ये भी बताया कि suvarchala से विवाह के बाद भी तुम सदैव बाल ब्रह्मचारी ही रहोगे, क्योंकि विवाह के बाद suvarchala पुनः तपस्या में लीन हो जाएगी। यह सब बातें जानने के बाद हनुमान जी और suvarchala का विवाह सूर्यदेव ने करवा दिया। विवाह के बाद suvarchala तपस्या में लीन हो गई और हनुमान जी ने अपने गुरु सूर्यदेव से शेष चार विद्याओं का ज्ञान भी प्राप्त कर लिया।
इस प्रकार विवाह के बाद भी हनुमान जी ब्रह्मचारी बने हुए हैं। अगर दोस्तों आप इस मंदिर के तो आपको तेलंगाना के खम्मम जिले हैदराबाद से करीब 220 किलोमीटर की दूरी पर स्थित जगह पे जाना होगा। यहाँ पहुँचने के लिए हैदराबाद से आवागमन के उचित साधन मिल जाते हैं। हैदराबाद पहुँचने के लिए देश के सभी बड़े शहरों से बस, ट्रेन और हवाई जहाज की सुविधा आसानी से मिल जाती है। आई होप आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और आपको हनुमान जी के विवाह के बारे में काफी कुछ पता पड़ा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज आप हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि यह जानकारी औरों को भी पता हो तो आप प्लीज इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।